हलो एवरिवन, वेलकम तो माई योट्यूब चैनल गुरू एजूकेशन, आज आपा एक्ससाई 12.1 तो कोश्चन नमबर 13 करांगे, तो कोश्चन 13 है, कॉंसीडर दी स्टेटमेंट, रेश्यो अफ ब्रेथ अफ दी हौल इस तो 5, किसे हौल दी लेंथ दी ब्रेथ दी रेश्य आपाउनाने दित्ती होई है, कॉंपलेट दा फॉल्विंग टेबल देट शो सम पॉसिबल ब्रेथ अन लेंथ अफ दी हौल, ता ए टेबल दित्ता होनाने, दिखो, टेबल दे विच ब्लेंग्स दिती है, ता पॉसिबल लेंथ दे असी रेश्यो कड़नी है, रेश्यो टेबल दे विच रेश्यो दिती है, टेन अपाउन ट्वंटी फाइव, जा डैश अपाउन फिफ्टी जा फोटी अपाउन डैश, ए जिडियाने इनना सब दी सिंपलेस्ट फॉर्म जिटी टू अपाउन फाइव ही होएगी, ठीक है, ए रेश्यो चाहे कोई भी होवी, इन सब दी सिंपलेस्ट फॉर्म टू अपाउन फाइव ही होएगी, क्योंकि ए इकुलेंट रेश्यो है, ठीक है, तो देखो, टू अपाउन फाइव, पहला जिन हैगी ये लेंथ, ब्रेथ टू लेंथ, ये हैगी है टैन अपाउन ट्वंटी फाइव, इनना ट्वंटी फॉर् सिंपलेस्ट फॉर्म टू पाउन फाइव होगी, तो अग्ये देखो, अग्ये दित्ता हुनाने लेंथ देती है, फिफ्टी और ब्रेथ नहीं देती, हुन असी ब्रेथ आप फाइंड करनी है, असी देखना है कि फिफ्टी, फाइव नू किन्ने नाल मल्टिप्लाई करनते फिफ्टी अन्द है, फाइव नू अगर असी टैन नाल मल्टिप्लाई कर दिए, ता फिफ्टी आएगा, ता मेंस कि ये नू टैन नाल मल्टिप्लाई कर दांगे, ता एक टू टैन जा ट्वन्टी, ठीक है, ता एदी जड़ी ब्लैंक आऊँगे, ट्वन्टी अपान ठेखो, थर्ड एवेच्ट नाने सानों 40 दितता होया है और लेंथ निहीं दितती हैं, हुन आसी देखना है कि 2 नू किन्य नाल मल्टिप्लाई करनते 40 आंद है, ता 2 नू किन्य नाल? 2 नू 24 multiply करंते 40 आंद है ता असी इस 2 नू 24 multiply करदांगे ता 40 आगया फिर असी 5 नू वी 24 multiply करांगे ता 5 नू 24 multiply करंते 100 आएगा ठीक है ता ही blanks 20 से 100 है और इन न दी सब दी simplest form 2 upon 5 ही रहेगी ठीक है ता इसी सादा question number 13